दोस्तों, अगर आप भी महेंद्र सिंह Dhoni और रोहित शर्मा को दुनिया का सबसे खतरनाक खिलाड़ी और कप्तान मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, India PAK महामुकाबले से पहले Dhoni की भविष्यवाणी ने बढ़ाई करोड़ों हिंदुस्तानियों की टेंशन। महानतम कप्तान Dhoni ने Pakistan को भारत के लिए सबसे बड़ा खतरा बताते हुए कह दिया है कुछ ऐसा, सुन टूट गया करोड़ों हिंदुस्तानियों का दिल। तो आखिर महेंद्र सिंह Dhoni ने भारत Pakistan के मैच में किसे बताया चैंपियन? क्यों Dhoni की भविष्यवाणी से पूरा क्रिकेट जगत हिल गया? कैसे उन्होंने अब हिंदुस्तान से ही किया धोखा? उनके बयान के साथ साथ ये सब कुछ तो हम आपको इस वीडियो में जरूर बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, रोहित शर्मा और महेंद्र सिंह Dhoni में से कौन है सबसे खतरनाक कप्तान? नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का रोमांच आए दिन देखने को मिल रहा है। अब तो भारतीय टीम ने भी अपना पहला मुकाबला आयरलैंड के खिलाफ जीत कर आगाज किया है। इस मुकाबले में कप्तान रोहित शर्मा का बल्ला जबरदस्त अंदाज में दहाड़ता हुआ दिखाई दिया। वहीं Hardik Pandya के साथ साथ Arshdeep Singh और Jasprit Bumrah की कातिलाना गेंदबाजी देखने को मिली और टीम India ने न्यूयॉर्क के मैदान पर ऐतिहासिक जीत दर्ज की। लेकिन अब टीम India के सामने सबसे बड़ी चुनौती अपना पड़ोसी देश Pakistan है। इन दोनों टीमों के बीच मुकाबला 9 जून को न्यूयॉर्क के ही मैदान पर खेला जाना है। यह मुकाबला देखने के लिए करोड़ों क्रिकेट मैदान पर फैंस इंतजार कर रहे हैं। हर किसी की निगाहें इन दोनों टीमों पर टिकी हुई हैं, क्योंकि इन दोनों टीमों के बीच हाई वोल्टेज मुकाबले देखने को मिलता है। ये दोनों टीमें केवल आईसीसी के टूर्नामेंट में आमने सामने होती हैं, इसलिए इस मुकाबले का महत्व हर किसी को पता है। जहां Pakistan के गेंदबाज लाइन अब बेहद मजबूत है, तो वहीं भारतीय बल्लेबाज लाइनअप का कोई तोड़ नहीं है। भारत के पास रोहित, विराट, Suryakumar Yadav जैसे खूंखार बल्लेबाज मौजूद हैं, तो वहीं Pakistan के पास Shaheen Afridi, Naseem Shah, Mohammad Amir जैसे खतरनाक गेंदबाज हैं। ऐसे में मुकाबला बेहद दिलचस्प होने वाला है। हर किसी की निगाहें इस मैच पर टिकी हुई हैं। इन दोनों टीमों के बीच मुकाबले से पहले भविष्यवाणी से लेकर धमकी हर कुछ शुरू हो गई है। आपको बता दें, इसी कड़ी में भारतीय टीम पूर्व खिलाड़ी और महानतम कप्तान महेंद्र सिंह Dhoni ने इन दोनों टीमों के बीच होने वाले मैच पर भविष्यवाणी करते हुए ऐसी टीम को चैंपियन बताया है, जिसे सुनकर तो पूरा क्रिकेट जगत हैरान है। वहीं उनका बयान भी सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। तो चलिए अब हम आपको Dhoni की भविष्यवाणी को सुनाते हैं। उन्होंने भारत के बजाय किस टीम को बता दिया वर्ल्ड कप का चैंपियन, क्यों उनका बयान हो रहा है तेजी से वायरल। महेंद्र सिंह Dhoni ने भारत Pakistan मैच को लेकर भविष्यवाणी करते हुए बयान दिया और कहा कि मुझे दोनों टीमों में किसी एक टीम को विजेता बता पाना बहुत मुश्किल है। दोनों टीमें बेहद खतरनाक हैं। वैसे भी आईसीसी के टूर्नामेंट में केवल ये दोनों टीमें आमने सामने होती हैं, इसलिए इस मुकाबले का महत्व तो हर किसी को पता है। दोनों टीम के खिलाड़ी मुकाबला जीतने के लिए जी जान लगा देते हैं। ये तो मैच के बाद ही पता चलेगा कि कौन बनेगा इस मैच में चैंपियन, लेकिन मुझे तो भारतीय टीम से काफी उम्मीद है। सभी खिलाड़ी शानदार फॉर्म में हैं। मुझे लगता है कि टीम India बड़ी आसानी से Pakistan को धूल चटा देगी, क्योंकि टीम में विराट, रोहित, Rishabh Pant, Suryakumar Yadav जैसे खतरनाक खिलाड़ी मौजूद हैं। तो वहीं हमारी गेंदबाजी लाइन अभी बेहद मजबूत है, मगर रोहित की टीम को ओवर कॉन्फिडेंस में नहीं जाना होगा, क्योंकि Pakistan की टीम कमजोर नहीं है।
वो किसी भी परिस्थिति में मैच को पलट सकती है। वैसे भारत का पहला हमेशा बड़े टूर्नामेंट में Pakistan के सामने पलड़ा भारी रहा है। उम्मीद यही है कि टीम India बाजी मार सकती है। तो दोस्तों, देखा आपने किस तरह से Dhoni ने भविष्यवाणी कर पूरे क्रिकेट जगत को दंग कर दिया। लेकिन दोस्तों, अब आपको क्या लगता है, रोहित शर्मा और महेंद्र सिंह Dhoni में कौन है सबसे खतरनाक कप्तान? नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।
दोस्तों, जैसा कि आपको पता है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप काफी ज्यादा रोमांचक अंदाज से आगे बढ़ रहा है, जहां पर भारतीय टीम ने अपने वर्ल्ड कप का आगाज जीत के साथ कर लिया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, टूर्नामेंट की शुरुआत अमेरिका और वेस्टइंडीज की धरती पर दो जून से हो चुकी है, जहां पर भारतीय टीम ने भी अपनी शुरुआत आयरलैंड के खिलाफ आठ विकेट से जीत के साथ की। और ऐसे में अब भारतीय टीम अपना दूसरा मैच Pakistan की टीम के खिलाफ खेलने वाली है, जो कि नौ जून को न्यूयॉर्क के नसाउ क्रिकेट स्टेडियम पर खेला जाने वाला है। इस मैच के लिए दोनों टीमें अपनी तैयारी में लग चुकी हैं, लेकिन मैच के शुरू होने से पहले ही दोनों टीमों ने अपनी तैयारी को मजबूत करने के लिए अभ्यास मैच खेला, जहां पर इस मैच के अंदर रोहित शर्मा का तूफानी प्रदर्शन देखने को मिला। दरअसल इस मैच में रोहित शर्मा ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया और सबसे तेज शतक लगाकर तहलका मचा दिया। दरअसल इस मैच के अंदर रोहित शर्मा ने काफी ज्यादा तूफानी बल्लेबाजी करते हुए अपनी पहली ही गेंद पर अफरीदी के सामने की तरफ चौका लगाते हुए अपना और अपनी टीम का खाता खोला और बताया कि इसी तरीके से वो आज तूफानी बल्लेबाजी करने वाले हैं। हालांकि ये तो कुछ भी नहीं था, रोहित शर्मा ने इसी ओवर में अपना मन पसंदीदा पुल शॉट खेला और दर्शकों को खुश होने का मौका दे दिया। हालांकि रोहित शर्मा ने इसी तरीके से लगातार अच्छी बल्लेबाजी करने का काम किया, जहां पर उन्होंने तेजी से बल्लेबाजी करते हुए हर किसी गेंदबाज को आड़े हाथों ले लिया था। इस बीच उन्होंने Pakistan टीम के सबसे बेहतर गेंदबाजों में से एक Shadab Khan के सामने लगातार तीन गेंदों पर तीन छक्के लगाए और बता दिया कि रोहित शर्मा इस मैच में काफी ज्यादा तूफानी बल्लेबाजी करते दिखाई देंगे। और इसी के साथ उन्होंने मात्र सत्रह गेंदों के अंदर अपना अर्धशतक पूरा कर लिया और अब आगे शतक लगाने का पूरा प्रयास भी जारी रखा, जहां पर रोहित शर्मा ने बेहतरीन तरीके से बल्लेबाजी करते हुए स्पिन गेंदबाज Iftikhar Ahmed के सामने लगातार चार गेंदों पर चार बेहतरीन चौके लगाए थे। साथ ही में उन्होंने Mohammad Amir के सामने लगातार दो गेंदों पर दो छक्के भी लगाए। लेकिन अब गेंदबाजी के लिए आए Haris Rauf के सामने लगातार चार गेंदों पर दो छक्के और दो चौके लगाते हुए अपना शतक मात्र बत्तीस गेंदों के अंदर ही पूरा कर लिया और रिटायर्ड हर्ट होकर पवेलियन चले गए, जहां पर रोहित शर्मा ने बत्तीस गेंदों के अंदर एक सौ दो रनों की पारी खेली थी और रोहित शर्मा ने दस चौके और आठ छक्के लगाए। इस बीच तीन सौ बीस के स्ट्राइक रेट से रोहित शर्मा ने बल्लेबाजी की और ऐसे में अभ्यास मैच में रोहित शर्मा के द्वारा खेली गई इस तूफानी पारी को देखकर भारतीय मैनेजमेंट काफी ज्यादा खुश हुआ है और ऐसे ही शानदार प्रदर्शन की उम्मीद रोहित शर्मा से Pakistan के खिलाफ सबसे बड़े मैच में की जा रही है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, Pakistan के खिलाफ रोहित शर्मा को शतक लगाने का मौका मिल पाएगा या नहीं? कमेंट में जरूर बताइए।
दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, भारत और आयरलैंड के बीच खेले गए रोमांचक मैच में भारतीय टीम को सात विकेट से जीत मिल चुकी है। इस मैच में भारतीय टीम ने आयरलैंड को छियानवे रन पर ऑल आउट किया और उसका पीछा कर मैच को अपने नाम कर लिया, जहां पर जीत के असली हीरो रोहित शर्मा रहे। इस बीच रोहित शर्मा ने सैंतीस गेंद पर बावन रन की पारी खेलने के साथ टी ट्वेंटी में चार हज़ार रन पूरा करने का कार्य किया, साथ में छह सौ छक्के पूरे कर लिए। इतना ही नहीं, रोहित शर्मा ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में हजार रन पूरे करने का कारनामा किया, साथ में अपना तीसवां अर्धशतक भी पूरा कर लिया। ऐसे में रोहित शर्मा के तूफानी प्रदर्शन और रिकॉर्ड को देखते हुए टी ट्वेंटी के दिग्गज बल्लेबाजों ने बयान जारी किया है, जिसमें शाहिद अफरीदी ने बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने काफी ज्यादा बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए सभी को प्रभावित किया है। इस मैच के अंदर उन्होंने काफी ज्यादा बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए बता दिया है कि वो भारतीय टीम के लिए किस प्रकार के खतरनाक खिलाड़ी हैं। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम के लिए रोहित शर्मा ने कप्तानी पारी खेली है, साथ में उन्होंने बेहतर प्रदर्शन करते हुए कई बड़े-बड़े रिकॉर्ड अपने नाम किए हैं, जो बताता है कि रोहित शर्मा किस प्रकार के खतरनाक खिलाड़ी हैं। मेरा मानना है कि रोहित शर्मा के द्वारा बनाए गए इन रिकॉर्ड को तोड़ पाना किसी भी बल्लेबाज के लिए काफी ज्यादा मुश्किल साबित होगा। तो वहीं वीरेंद्र सहवाग ने बयान देते हुए कहा है कि रोहित शर्मा काफी ज्यादा खतरनाक बल्लेबाज हैं। उन्होंने जिस प्रकार से वनडे वर्ल्ड कप में तूफानी बल्लेबाजी की थी, उसी तरीके से टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी बेहतर बल्लेबाजी करते हुए दिखाई दे रही है। हालांकि यहां पर सभी बल्लेबाजों को दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन रोहित शर्मा अकेले ऐसे बल्लेबाज हैं जिन्होंने काफी ज्यादा बेहतरीन बल्लेबाजी की है, साथ में बड़े रिकॉर्ड अपने नाम किए हैं। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि रोहित शर्मा ने जिस प्रकार से बड़े रिकॉर्ड अपने नाम कर लिए हैं, वो बताता है कि रोहित शर्मा कितने ज्यादा खतरनाक खिलाड़ी हैं और रोहित शर्मा क्यों दुनिया के सबसे महान खिलाड़ी बन चुके हैं। तो वहीं ब्रैंडन मैकुलम ने बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम के लिए रोहित शर्मा ने काफी ज्यादा बेहतर प्रदर्शन किया है। हालांकि रोहित शर्मा भारतीय टीम के लिए वो खिलाड़ी हैं जो अपने प्रदर्शन के दम पर टीम को आसानी से जीत दिला सकते हैं। हालांकि रोहित शर्मा भारतीय टीम के साथ साथ दुनिया भर के सबसे खतरनाक टी ट्वेंटी बल्लेबाज हैं और अगर इस बल्लेबाज के खिलाफ किसी भी गेंदबाज ने बेहतर प्रदर्शन कर दिया तो वो गेंदबाज काफी ज्यादा बेहतर गेंदबाज माना जाता है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि रोहित शर्मा के बेहतर प्रदर्शन और उनके रिकॉर्ड को देखकर मुझे लग रहा है कि रोहित शर्मा की इस रिकॉर्ड तोड़ पाना किसी भी युवा बल्लेबाज के लिए काफी ज्यादा मुश्किल होने वाला है। तो वहीं क्रिस गेल ने बयान देते हुए कहा है कि रोहित शर्मा काफी ज्यादा खतरनाक बल्लेबाज हैं और जिस प्रकार से रोहित शर्मा ने इस बार अपने ओपनिंग मैच में बेहतर प्रदर्शन करते हुए टीम को जीत दिलाने का कार्य किया है, उसी तरीके से अगर रोहित शर्मा आगे भी बेहतर प्रदर्शन करते रहे तो शायद वर्ल्ड कप में चैंपियन बनने का कार्य भी भारतीय टीम करती हुई दिखाई दे सकती है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि रोहित शर्मा ने सिर्फ तूफानी पारी नहीं खेली है, बल्कि बड़े रिकॉर्ड अपने नाम करते हुए बता दिया है कि उनके रिकॉर्ड को तोड़ पाना किसी भी बल्लेबाज के लिए काफी ज्यादा मुश्किल होने वाला है। ऐसे में उनके तूफानी प्रदर्शन को देखकर मैं काफी ज्यादा खुश हूं। तो वहीं युवराज सिंह ने बयान देते हुए कहा है कि रोहित शर्मा भारत ही नहीं बल्कि दुनिया के सबसे खतरनाक टी ट्वेंटी बल्लेबाज और कप्तान है, क्योंकि रोहित शर्मा के पास में वो काबिलियत मौजूद है जो किसी और टीम के पास में मौजूद नहीं है।
रोहित शर्मा ने इस मैच के अंदर शानदार बल्लेबाजी करने के साथ शानदार रिकॉर्ड भी अपने नाम किए हैं, जो बताता है कि रोहित शर्मा के इन रिकॉर्ड को तोड़ना काफी ज्यादा मुश्किल है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि रोहित शर्मा के बेहतर प्रदर्शन करने के बाद मुझे ऐसा लग रहा है कि रोहित शर्मा की तूफानी पारी और उनके रिकॉर्ड को तोड़ पाना किसी भी युवा बल्लेबाज के लिए काफी ज्यादा मुश्किल साबित हो सकता है। तो दोस्तों, रोहित शर्मा के तूफानी प्रदर्शन को देखते हुए आप क्या कहना चाहेंगे? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।